दोस्तो नमस्कार आदाब सत्रियकाल नागरिकता संशोधन विध्यक के संसत के दोनु सद्रों में पास होने और राष्टपती की मंजूरी के बाद उस पर देश के अनेक हिसों में बवाल मचा हुआ है पुर्वत्तर के राजियों से उठा कैव विरोधी आंदोलन अब बंगाल, बिहार, तमिलनाट, दिल्ली, मुंबई नजाने किनकिन प्रदेशों में फैल गया है पूरे देश का एक बड़ा हिस्सा इन आंदोलों से प्रभावित है अब तक देश के कई राजियों ने नागरिक्ता कानून के इन नए प्रावधानों को लागू करने से साफ इनकार कर दिया है विरोध का दाइरा अगर देखा जाए तो देश से विदेश तक भी पहुँच गया है संजुक्त राष्ट्र मारवाधिकार आयोग ने कहा ये कानून मुलता विवेदकारी है और अंतरास्ट्री कानूनों और स्वैम अपने संविधान के प्रती भारत की वच्चन वद्धता के विरुद्ध है सरकार से बहुत अच्छा रिष्टा रखने वाली अमेरिका और बंगलादेस की सरकारों ने भी इस कानूनी शोधन पर चिंता जटाई है भाजपा ने राजसभा में संसदी प्रबंधन करके बिल पास तो करा दिया अब उसके सामने बड़ा संकट और बड़ी चुनोती है कि जनता के विरोध का प्रबंधन वो कैसे करे पार्टियों का प्रबंधन तो वो कर सकती है लेकिन जनता का कैसे करे लगभग सारा पुरोत्तर कैव NRC को लेकर जल रहा है असम सबसे ज़्यादा अगर आंदोलित है तो उसकी ठोस वज़ा है उसने पांच साल पूरे पांच साल NRC के भायानक अभियान की यंत्रणा को जेला है अपने आपको असम का वास्तविक निवासी साबित करने में कईयों को अपनी जान तक गवानी पड़ी बड़े पैमाने पर लोगों को डिटेंशन सेंटर भेजा गया इसमें ऐसे रिटायर आफिसर भी थे आर्मी के जिनोंने करगिल के मोर्चे पर भारत के लिए लड़ाई लड़ी थी पर दिल्ली में ग्रेह मंतरी अमिश शाह और गुहाटी में मुख्य मंतरी सदारन सोनवाल कहते रहे कि असम में एनर्सी के नतीजे बहुत तेजी से लागू किये जाएंगे पर हुआ क्या एनर्सी के नतीजे आ गए पर भारती जनता पार्टी और उसकी मन्शा पूरी नहीं हुई उसके इस जूट का उसकी ही एनर्सी ने परदाफास कर दिया कि असम के कथित घुस पैठिये बंगलादेशी मुसल्मान के वल है 19 लाख अनधिक्रित लोगों में तकरीबन 11 लाख से अधिक हिंदू या गैर मुसलिम निकल आए तब सरकार ने कहा एनर्सी के नतीजों पर अमल नहीं होगा सरकार जल्दी ही नागरिक्ता के कानून में बदलाव करेगी फिर नर्सी लाएगी जो असम सहित पूरे देश में लागू होगा लेकिन प्रधान मंत्री मोदी ने अभी जारखंड की एक रैली में मैं सुन रहा था वो कह रहे थे कि कैप से घबराने की किसी को जरूरत नहीं है किसी से भारती नागरिक्ता के लिए वो हिंदू हो या मुसल्मान हो जो भारत का नागरिक है उससे कोई उसको परिशान होने की जरूरत नहीं है कहने में मुझे अच्छा नहीं लग रहा है कि हमारे प्रधान मंत्री जूट बोल रहे थे जो मैंने उनको सुना एनर्सी में क्या हुआ था समय और गरी मंत्री पहले ही कह चुके हैं कि कैब के फोरन बात एनर्सी आएगी यानि समूचे देश में एनर्सी को लागू किया जाएगा नेनार्सी को लागू करने का क्या मतलब है मतलब यह है कि लोगों से कहा जाएगा कि वो अपनी नागरिक्ता का प्रमाण दे चाहे वो मुसल्मान हो चाहे वो हिंदू हो चाहे वो सिख हो चाहे वो बौद्ध हो चाहे वो जैन हो चाहे वो इसाई हो माफ कीजेगा तो अगर सरकार ये जूट बोल रही है सरकार के शिर्स्पदों पर बैठे लोग जूट बोल रहे हैं तो ये तो बहुत ही दिक्कत की बात है बहुत दुख की बात है देश और दुनिया के तमाम कानून वीद बता रहे हैं कि मौजूदा कैब सिर्फ भारती सम्विधान के अनुचे 14 के ही उलट नहीं है वो सम्विधान की बुनियादी संरचना विचार और उसके कई अन्य अनुचेदों के भी विपरीत है नागरिकता और शरण के बारे में हम महमूद अली बेग जैसे वरिष्ट सदस्यों ने महत्वण विमर्ष पेश किया जिसके आधार पर नागरिकता के प्रावधान तैक किये गए इतिहास की कैसी विडम मना है कि देश की आजादी की लड़ाई में जो हिस्सेदार ही नहीं थे उनके राजनितिक वन्शज आज देश के संविधान को भगवाच चादर पहना रहे हैं और डंके की चोड़ पर RSS के प्रमुक काते हैं कि भारत एक हिंदू रास्टर है अपनी सरकार पाकर अब वे इसे धीरे-धीरे संविधानिक तोर पे जामा पहनाने की कोशिश कर रहे हैं अब आप ही सोचिए नागरि और पारसी ही भारती नागरिक्ता पा सकेंगे कानून में प्रतारित अलप संखिकों की स्रेणी में मुसल्मानों को नहीं शामिल किया गया है क्या पाकिस्तान के जो महाजिर हैं जो अहमदिया हैं क्या वो प्रतारित नहीं है क्या वो अलप संखिक नहीं है फिर इस कानून म सिर्फ मुस्मिल मुस्लिम भूल आवादी वाले तीन पडोसी देशों के शनार्थियों की नागरिक्ता को ही क्यों संबोधित किया गया क्या म्यानमार श्रिलंका और चीन हमारे पडोसी नहीं है अगर इस कानून के पीछे कॉमिनल के बजाए मानवी नजरिया होता तो निश्चे ही इसमे इम्यानमार और स्रिलंका को भी शामिल किया गया होता ताकि भारत में पहले से रह रहे हजारों रहें गया और हजारों तमिलों के मसले भी हल्क किये जा सके है कटाफियर भी 2014 रखा गया है असम के लोग योहीं किसी के बहकावे में आकर सरकों पर नहीं है उनका साफ शब्दों में कहना है कि उन्हें किसी तरह की बहिरागत आबादी मनजूर नहीं चावो हिंदू हो या मुसल्मान हो और इसका निप्टारासन 1971 कटाफियर जो पहले तै किया गया था समा आंदोलन के बाद उससे होना चाहिए असमिया लोगों ने पूरे पांच साल एनार्सी की पीड़ा जिली है वे दर्द के बड़े दरिया से गुजरे हैं दबन और सत्ता की गोलियों से कई आंदोलन कारियों के मारे जाने के बावजूद वहां आंदोलन लगातार टीखा हो रहा है गोहाटी में होने वाली प्रधानमंत्री मोदी और जापानी प्रधानमंत्री शिंजो की शिखरवारता यहां तक की शिंजो साहब की भारत यात्रा ही रद्द करनी पड़ी पर सरकार चाहती है कि भारत और दुनिया को मालूम नहो कि मोदी की अगवाई में इस वक्त भारत में ऐसी सरकार है जिसने स्वैम अपने ही फैसले से देश को बुरी तरह डिस्टर्ब्ड कर दिया है। इंग हासन का हुक्म नामा है। मनुवादी हिंदत्वा राजा महराजाओं की तरह सीधे हुक्म देता है अपने भद्दे कानून के खिलाप खड़े लोगों की आवाज बाहर न आने के लिए वह किसी वैद अवैद कानून का भी सहरा नहीं लेता। लेकिन जनाक्रोश को कु केंद्र का विशा है पर केंद्र अगर निरंग कुष्टा के नंगे नाच पर उतारू हो जाए तो उससे असामत राज्य क्या हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे। केंद्र इन राज्यों में सरकारी मशेंडी के सहयोग के बगएर कैसे लागू कराएगा कैब और NRC एक केंद्रिय सत्ता बनाम जंता और केंद्र और राज्यों के बीश जारी इस्तीखी सियासी जंग शेदेश को मचा सकता है। अनुप्रास बाजी और जुमले बाजी में सबसे आगे राते हैं। लेकिन अगर कोई दूसरा कोई ऐसी शब्द बाजी करे ऐसे कोई नारे बाजी करे तो उससे वो नाराज हो जाते हैं। वे करते कुछ खास नहीं पर बोलते बहुत हैं। अब आप ही खोज लीजिए मेक कि निंडिया का नारा कुछ यूंग मुझा मानो ऐसा लग रहा था कि भारत दुनिया के नक्षे पर एक बहुत बड़ा कारोबारी और द्योगिक विकास और निर्मान च्छितर का बड़ा विक्सित देश बन जाएगा। पर नोटबंदी ने हमारे देश के छोटे मजोले उपक्रमों को जितना नुकसान पहुँचाया उतना तो किसी बार भुकम्प या सुखार ने भी नहीं पहुँचाया। ऐसा लगा मानो हमारे देश के छोटे मजोले उपक्रमों पर किसी ने बड़ा बम गिरा दिया है। अब तक अगर आप देख लिजे अब अगर कोई न कम मंत्रियों को भी इससे बड़ी परिशानी है कि विपक्ष का एक बड़ा नेता मेकीन इंडिया का मजा कुडाते हुए कहे कि आज रेपीन इंडिया हो गया है कैसा फूहर स्थीन था जिस वक्त पूरा पूरवांतर कैब के खिलाप सडकों पर था दिल्ली चेन्ड़ी और मुंबई में उग्र विरोध परदर्शन हो रहे थे उस समय भाजपा नेताओं का एक के खेमे ने देश के प्रमुक हुए पक्षी नेता के बयान को तोड़ मरोड कर पेश करना सुरू कर दिया भाजपा की ये बहुत पुरानी आज माई हुई टैक्टिस है कि जब उसकी कि किसी विफलता या उसके किसी कुकर्म के खिलाब जनता में आक्रोश ज्यादा हो तो कोई ऐसा मुद्दा उठा दो या कोई ऐसी घटना करा दो कि लोगों का ध्यान पढ़ जाए इसके लिए इस बार सत्ताधारी दलने ट्रिविलाइजेशन और अतिनाठी की अतामे से दस् गैर राजनितिक विजास के नेताओं और नेत्रियों को आगी किया ये उक्त विपक्षी नेता के खिलाब चुनाव आयोग भी चले गए उनसे माफी की मांग करने लगे पर विडंबना देखिए तमाम भासपाई नेता अपनी पार्टी के पुरु केंद्री मंत्री चिनमय आते रहे आसा राम बापु याद हैं राम रहीम याद हैं नित्यानंद स्वामी याद हैं जो सुना है कोई द्विप खरीद लिये हैं आजकल इनके मामलों पर भारती जंता पार्टी कहां खड़ी थी याद है कुछ आपको तो रेप इन इंडिया कहने पर आज शोर्क्यों मचा रहे हो भाई अगर रेप हो रहे हैं अगर गैंग रेप वाकई सरकारी आंकलों के मताबिक भी बढ़े हैं तो क्यों इतनी परिशानी है दोस्तों आज बस इतना ही जाते जाते एक टिपनी जरूर करूंगा कि इस वक्त देश वाकई एक नाजुक मोड पर खड़ा है हम और उसमें भी हिंदु मुसल्मान करनी की कोशिश की गई है लोगों को बांटनी की कोशिश की गई है एक खतरनात साजिशों का एक अमबार सा हमारे सामने खड़ा है अब आप देखिए इस देश को अगर बचाना है तो सच मुच आवाजों को उठाना पड़ेगा और आव हुआ है